मैं सोच रहा था कि कहां तमिल नाडू और साउथ की राजनीती में हम बड़े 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 कट आउट्स क्योंकि महां पर नायक राजनेता बनते हैं बहुत एक कल्ड परसनालिटी का चलन है कहां यूपी में आप जाएं तो उनकी राजनीती आयोध्या गेंद्रित है और कहां दिल्ली तक पहुंचते पहुंचते हैं स्कूलों तक आजाती है कैसा अनुब हो है देखे ये बहुत सारी चीजें पहली बार देश में हो रही है आम आत्मी पार्टी के आने के बाद और पिछला जो चुनाओ रहा था कि चले पहला चुनाओ तो लोग बोलते हैं कि त रगता है कि हमने काम किया है तब हमें वोट दे वरना वोट ना दे तो मतलब आज मैं ये खुद सोचता हूं कि देश के सामने आज बहुत ही एक कॉंट्रास्टिंग ऑप्शन है जो पांच साल पहले जो आम आत्मी पार्टी का बहुत हुआ था आज से ज्यादा रेलेवें वाली चीज़े कर रहे हैं या फिर कल्ट पस्नालिटी की भी मतलब एट इंड ओड़े एक बहुत बड़ी लिमिटेशन है कि आप लोगों के मुद्धे पर बात करी नहीं पाते हो मुझे इसलिए लगता है कि जो आम आदमी पार्टी दिल्ली में कर रही है वो I hope over the years to come this is what मतलब लोग आज बात कर भी रहे हैं आप देखो बाकी सारे राजियों में आम आदमी पार्टी भी जो जा रही है हम लोगों से सबसे ज्यादा कर पा रहे हैं क्योंकि केवल हम अकेले हैं जो उनके जिन्दगी से जुड़े होई चीजों के बारे में बात करता ह इनके गरीब बात में हो तो वह क्या सोचता है चले आप आपने मंदिर की बात कर ली आपने मस्जिद के खिलाफ बात कर ली, आपने सारी चीज़े कर ली, लेकिन एवेंचुली तो उसे अपने बच्चे को पढ़ाने से मतलब है, वो भी चाहता है कि बच्चा पढ़ ले, तरक्की कर ले, और अगर वो देख रहा है कि केवल एक ही पार्टी है, जो देश को, मतल कुछ स्कूल चमका दो, बच्चों की पढ़ाई बैतर कर दो, हमारे लिए, it is a matter of belief.